Face to face marketing. आज हम किसी से पूछेंगे तो वो सब लोग बोलते हैं उसका ज़माना चला गया, अभी फेस टू फेस मार्केटिंग का कुछ नहीं रहा। लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में नए एक्सपोर्टर के लिए face to face marketing important है। यदि आप मार्केट में नए हो, यदि आप कुछ नया प्रोडक्ट लेके पर्टिकुलर कंट्री टारगेट कर रहे हो, तो उसमें आप डिजिटल मार्केटिंग के साथ साथ वहाँ पे आपकी प्रोडक्ट लेके जाओगे, कोई बड़ा ट्रेड फेयर हो रहा है उसमें आप एग्जीबिशन करोगे तो आपको और कंट्री में पेनिट्रेट होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। लेकिन ये सब में कॉस्टिंग बहुत आता है, खर्च बहुत होता है और नए एक्सपोर्टर के लिए मार्केटिंग में इतना बजट नहीं होता है। तो इसमें हमें इंडियन गवर्नमेंट सपोर्ट करती है, तो आज हम उसी पे बात करेंगे। Welcome to Lime Institute, one stop solution for all your export import needs. यदि आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, आपको ऐसे अपडेट हर बार रेगुलरली मिलते रहेंगे। आज हम बात करेंगे पार्टिसिपेट इन इंटरनेशनल एग्जीबिशंस और trade fair with government grant. World में काफ़ी सारे एग्जीबिशंस होते हैं, सब इंडस्ट्रीज़ के लिए अलग अलग एग्जीबिशंस होते हैं। हर एक एग्जीबिशंस छोटे या बड़े लेवल पे होता है। छोटे एग्जीबिशंस जो होते हैं वो रीजनल टारगेट करते हैं, पर्टिकुलर कोई स्टेट रहेगा, कोई रीजन रहेगा, उसको ही टारगेट करते हैं। और बड़े एग्जीबिशंस जो होते हैं वो आसपास के कंट्री के भी बायर को टारगेट करते हैं। और जो सबसे बड़े एग्जीबिशंस रहते हैं वो पूरे वर्ल्ड के बायर को टारगेट करते हैं। कुछ बड़े एग्जीबिशंस का हम बात करें फूड प्रोडक्ट्स के लिए तो अनुगा जर्मनी है, उसके बाद आता है SIAL, S I A L, SIAL Paris, उसके बाद आता है गल्फ फूड जो दुबई यूएई में होता है। तो ये सब फूड में सबसे बड़े एग्जीबिशंस माने जाते हैं। यदि हम बिल्डिंग मटेरियल हार्डवेयर प्रोडक्ट्स में देखें तो बिग फाइव दुबई जो एशिया के लिए बहुत बड़ा एग्जीबिशन है। यदि आप यूनाइटेड स्टेट्स टारगेट कर रहे हैं तो नेशनल हार्डवेयर शो जो हार्डवेयर के लिए पर्टिकुलर होता है लास वेगास यूएसए में, उस पर आप जाके एग्जीबिट कर सकते हैं। यदि हम हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स की बात करें तो A F L Milan Italy जो बी टू सी Exhibition है। उसके अलावा स्प्रिंग फेयर जो यूके में होता है वो भी सबसे बढ़िया एग्जीबिशन है यूरोपियन मार्केट के लिए। यदि हम ऑटोमोटिव पार्ट्स और मशीनरी का टारगेट करें तो हेनोवर ट्रेड फेयर जो जर्मनी में होता है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा है। तो ऐसे काफ़ी सारे एग्जीबिशंस रेगुलरली उसका एडिशन चलता ही रहता है। कुछ एग्जीबिशन दो साल में एक बार होता है, कुछ एग्जीबिशंस एवरी ईयर होता है, वो केस टू केस डिफर करता है। अभी एग्जीबिशन में जाने से आपको मेजरली कौन सा कौन सा बेनिफिट मिलता है वो एक बार हम देख लें। तो फर्स्ट है सेल्स एंड लीड जनरेशन। काफ़ी एग्जीबिटर को वहाँ पे ही ऑर्डर मिल जाते हैं, तो वो सबसे बड़ा बेनिफिट है। इसके अलावा लीड्स, यानी कि आपका वो मार्केट में कॉन्टेक्ट्स, इन जेन्युइन कॉन्टेक्ट्स बहुत ही बढ़ जाएंगे। आपको पीछे से सिर्फ फॉलोअप लेते रहना है, आपका बिजनेस होना स्टार्ट हो जाएगा। दूसरा जिसका हम आज बात कर रहे हैं, फेस टू फेस मार्केटिंग।
ट्रेड फेयर जो बिजनेस टू बिजनेस रहते हैं वो one of biggest opportunity for face to face marketing, क्योंकि उसमें आपको जेन्युइन बायर्स के साथ डायरेक्ट वो मार्केट में मार्केटिंग करने का चांस मिलता है। तो सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है नए एक्सपोर्टर को मार्केट में पेनिट्रेट होने की। तीसरा, कंपटीशन। आप जो कंट्री टारगेट कर रहे हैं उसमें India से कितनी कंपटीशन है और वर्ल्ड में दूसरी कंट्री से आपकी प्रोडक्ट का कितना कंपटीशन है उसके बारे में अंदाज आएगा। वहाँ पे वो लोग भी अपनी प्रोडक्ट लेके आएंगे तो आप देख सकते हैं कि आपकी प्रोडक्ट वो लोग की प्रोडक्ट में कितना डिफरेंस है, वो लोग क्या स्ट्रेटेजी यूज़ करते हैं बायर को कन्विंस करने में, तो वो सबसे आपको कंपटीशन के बारे में काफ़ी सारा अंदाज आ जाएगा। फोर्थ हम बात करें तो बिल्डिंग ट्रस्ट। एक ही Exhibition में दो या तीन बार आप सिक्वेंशियली विजिट करेंगे या सॉरी एग्जीबिट करेंगे तो आपको वहाँ पे ट्रस्ट बिल्ड हो जाएगा बायर्स का, क्योंकि जो जेन्युइन बायर्स रहते हैं वो सभी एग्जीबिशंस में विजिट करते रहते हैं। ईच एडिशन में वो लोग विजिट करते हैं ताकि वहाँ पे अभी मार्केट में क्या नया आ रहा है वो वो लोग को मालूम पड़े, तो वो आपकी कंपनी हर बार देखेंगे तो ट्रस्ट इजीली बिल्ड हो जाएगा। और यदि आपके पास कोई नया प्रोडक्ट है, कोई इनोवेटिव प्रोडक्ट लेके आप जा रहे हो मार्केट में, तो आपको देखना है कि इसका फीडबैक कैसा रहेगा। तो सबसे बड़ा अपॉर्चुनिटी ट्रेड फेयर में रहता है। वहाँ पे जो विजिटर्स आते हैं वो फील्ड के ही रहते हैं, काफ़ी सालों से वो फील्ड में बिजनेस किए होते रहते हैं, तो वो कोई भी प्रोडक्ट में इजीली अपने मार्केट के लिए फीडबैक आपको बता सकते हैं। कस्टमर फीडबैक वो भी आपको वहाँ से मिल सकता है। अभी हम बात करेंगे आपको कौन से Exhibition में पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो फर्स्ट आपको मार्केट डिफाइड करना पड़ेगा, कौन सी कंट्री आप टारगेट करना चाहते हैं, वहाँ पे कौन सा कौन सा Exhibition हो रहा है वो देखना पड़ेगा। उसके बाद आपको मालूम पड़ेगा इतने सारे Exhibition है, इसमें से मुझे सॉर्ट आउट करना है। तो सॉर्ट आउट करने के लिए फर्स्ट चीज़ हमें देखनी चाहिए number of visitor in previous editions. वो एग्जीबिटर Exhibition में कितने विजिटर्स आते हैं, उससे हमें काफ़ी सारी चीज़ मालूम पड़ जाती है। दूसरा है फीडबैक फ्रॉम प्रीवियस पार्टिसिपेट्स। यदि India से ही किसी और कंपनी ने प्रीवियस एडिशन में पार्टिसिपेट किया है तो वो लोग को आप कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं कैसा रिस्पॉन्स वो लोग को मिला था। तो करीब करीब आपको अंदाज़ हो जाएगा कि क्या प्रिपरेशन करना है, कैसा रिस्पॉन्स मिल सकता है वगैरह। इसके बाद आपकी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है, उसको भी आप पूछ सकते हैं कि आपका ये प्रोडक्ट है, ये मार्केट आप टारगेट कर रहे हैं, तो कौन कौन से Exhibition जो है उसमें मुझे फोकस करना चाहिए, वो लोग आपको सपोर्ट करेंगे।
उसके बाद आता है वीज़ा रिक्वायरमेंट्स। कुछ कुछ कंट्रीज़ में वीज़ा का मिलना डिफ़िकल्ट रहता है, तो आपको एक बार देखना पड़ेगा। किसी भी Exhibition में आप डायरेक्ट स्टॉल बुक नहीं करवा सकते हैं, यदि बाद में आपको वीज़ा ही नहीं मिला तो आपका पैसा बर्बाद हो जाएगा। तो वीज़ा वो कंट्री के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स है वो एक बार चेक करना पड़ेगा। और बड़े एग्जीबिशंस जो होते हैं, जैसा मैंने आपको बताया अनुगा, गल्फ फूड, तो उसमें आप एक बार फर्स्ट विज़िट कर लो, जब भी वो एडिशन हो रहा है उसमें विज़िट कर लो, देख लो कि बाकी के जो लोग हैं वो कैसे अपना स्टॉल बनाते हैं, क्या क्या प्रोडक्ट्स वहाँ पे आता है, वो हिसाब से आप प्रिपरेशन करके नेक्स्ट एडिशन में एज ए एग्जीबिटर जाओगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट होगा आप जितना भी स्पेंड कर रहे हैं उसका। क्योंकि ये सब में बड़े एग्जीबिशंस में कॉस्ट बहुत ज़्यादा है जो छोटे एक्सपोर्टर के लिए काफ़ी मायने रखता है। अभी अभी इसमें हमें गवर्नमेंट कैसे सपोर्ट करती है, तो गवर्नमेंट की स्पेशल स्कीम है एम डी ए स्कीम, जिसको बोलते हैं मार्केट डेवलपमेंट असिस्टेंस स्कीम। उसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट हमें या तो सब्सिडाइज प्राइस पे वहाँ पे स्पेस देती है अपनी प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले करने के लिए, या हमें ग्रांट देती है जो हमें एज ए रीएम्बर्समेंट मिलती है। एक बार हमें वहाँ पे जाके एग्जिबिट करके आगे बाद में वो पैसा हमें फिर गवर्नमेंट से मिलता है, जितना भी पहले से डिसाइड होता है वो। तो बड़े एग्जीबिशंस में India के गवर्नमेंट जो होती है वो इंडियन पेविलियन बनाती है। वहाँ पे India की सारी कंपनी जितना भी पार्टिसिपेट हो गए वो लोग के लिए बूथ रेडी होते हैं। वहाँ पे जाके सिर्फ आपको प्रोडक्ट डिस्प्ले करना है और पर्टिकुलर डेडिकेटेड एरिया रहता है India के लिए। ये सब ग्रांट अवेल करने में आपका सबसे अच्छा रिसोर्स है वो आपकी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल और ट्रेड प्रमोशन बॉडीज़ जो है वो लोग ही है। आप आपकी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल में मेंबरशिप ले लीजिए, क्योंकि इसमें सभी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल में रूल्स अलग अलग है। आपको कितना बेनिफिट मिलेगा नए एक्सपोर्टर के लिए, कैसे बेनिफिट मिलता है, प्रीवियसली आपका क्या स्टेटस होना चाहिए, बहुत सारे रूल्स होते हैं, तो वो सब में अलग अलग रहते हैं। वो एक बार आपको अपनी काउंसिल से चेक करना पड़ेगा। बाद में इन जनरल यदि मैं बताऊँ तो गवर्नमेंट आपको एक लाख से ढाई lakh, one lakh to two point five lakhs तक का ग्रांट देती है based on exhibition exhibitions to exhibitions. और इसके अलावा आपको एयर फेयर, मतलब वहाँ के जाने का और आने का इकोनॉमिक क्लास का किराया एक व्यक्ति का जो है वो रीइम्बर्स मिलता है। आपको अपने पैसे से टिकट ले लेना है, बाद में यहाँ पे आके आप वो जो है वो क्लेम कर सकते हैं गवर्नमेंट से, वो लोग आपको एक आदमी के लिए पैसा देगा। लेकिन ये सारी जो फैसिलिटी है वो छोटे एक्सपोर्टर के लिए ही, उसमें आ, सभी में लिमिटेशन रहता है कि आपका एक्सपोर्ट टर्नओवर इतने से कम होगा तो ही आपको ये फैसिलिटी मिलेगी। इसके अलावा आप सेम Exhibition में तीन एडिशन में ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप सेम Exhibition में तीन से ज़्यादा बार पार्टिसिपेट नहीं करते। जैसा मैंने आपको बताया था कि आपको ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए एक बार से ज़्यादा बार पार्टिसिपेट करना चाहिए, तो गवर्नमेंट भी आपको तीन बार सेम सपोर्ट करती है। लेकिन इसमें हर साल अप्रैल में जो लिस्ट होती है Exhibition की वो रिवाइज होती रहती है। गवर्नमेंट से अपडेट आते हैं कि ये साल हम इतने Exhibition से इतने इसमें इतनी इतनी बातें जो है उसमें हम आपको हेल्प करेंगे, तो वो एवरी ईयर अप्रैल में आपकी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल से आपको मिलते रहेंगे। बस आपको उसकी मेंबरशिप ले लेनी है और उसके जो रूल्स होते हैं वो आपको फॉलो करने हैं। ऐसे ही आपका मार्केट बढ़ता जाएगा, अपना बिजनेस बढ़ता जाएगा। हम यहाँ पे LIME इंस्टीट्यूट में जो भी ट्रेनिंग करवाते हैं उस उसमें ये सब बातें डीप में सिखाते हैं हमारे पार्टिसिपेंट को। इसके अलावा भी एक्सपोर्ट में छोटी छोटी बहुत सारी बातें हैं जो ध्यान रखने से हमें प्रॉफिट अच्छे से मिलता है और हिडन कॉस्ट जो है वो निकल जाती है। वो सब ट्रेनिंग में हम करवाते हैं। ये ट्रेनिंग में जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप आसानी से हमारा कांटेक्ट।